लंबे इंतजार के बाद कांग्रेस ने जिला अध्यक्षों की जो सूची है वो जारी कर दी और धनबाद में संतोष सिंह को जिलाध्यक्ष बनाया गया है और इसके बाद अभी आज वो धनबाद पहुंचे हैं। समर्थकों का स्वागत देखने को मिल रहा है। सीधे अभी थोड़ी देर पहले वो गांधी सेवा सदन पहुंचे, जहां पर उन्होंने महात्मा गांधी के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। सीधे उनसे मुखातिब होते हैं। संतोष जी, किस तरह की चुनौती रहेगी इस जिम्मेवारी को मिलने के बाद?
देखिए, कांग्रेस हाई कमान ने मेरे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। मैं प्रयास करूंगा कि अपनी जिम्मेवारी का पूरा ईमानदारी पूर्वक निर्वहन करते हुए सभी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं, सम्मानित नेताओं को साथ लेकर के चलकर चलते हुए 2024 में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस यहाँ पर परचम लहराए, इसके लिए हम जीतोड़ मेहनत और प्रयास करेंगे। अब बूथ स्तर पर कांग्रेस को मजबूत करने के लिए अभियान चलाएंगे और अभी तीन महीने का कार्यक्रम ये एक चेकआउट हम लोग करेंगे और कर कर तीन महीना दम युद्ध स्तर पर बूथ मैंने पूरे अपने धनबाद लोक विधान जिला में तमाम बूथों पर हम मजबूती से काम करेंगे पहले, उसके फिर बाद फिर चुनाव का पूरा दम हम तैयारी में जुट।
एक, एक चीज़ यहाँ पर देखने को मिला है कि कुछ लोग विरोध में भी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं।
देखिए, कोई विरोध नहीं होता कांग्रेस हाईकमान का निर्णय के बाद। इसके पहले भी कांग्रेस हाईकमान ने जब मुहर लगा दिया हमारे सम्मानित पूर्व जिलाध्यक्ष ब्रजेंद्र बाबू के नाम पर दोबारा तिबारा, तो तमाम कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में थोड़ा सा मायूसी हुई थी। सब लोग चाहते हैं कि हम जो मेहनत कर रहे हैं तो सबका हक बनता है कि हम ये इस पद पर काबिज हों। और कांग्रेस ने तमाम लोगों का ख्याल किया है, समय समय पर लोगों को पद से या चाहे सरकारी पद से नवाजा है। और बीस बीस वर्षों के बाद हम भी लगातार प्रयासरत थे। अभी तक मैंने आज मेरे ऊपर एक छोटे से कार्यकर्ता के ऊपर में, जिसके पास कोई पैरवी आप पहुंच नहीं थी, एक छोटे से कार्यकर्ता को उठा कर ले आकर जिला अध्यक्ष के पद पर बैठाया। इसके लिए हम कृतज्ञ हैं पार्टी हाईकमान का।
एक चीज़ और देखने को मिल रहा है, पूरे Jharkhand में एक भी व्यक्ति अल्पसंख्यक समुदाय से जिलाध्यक्ष नहीं बना है और इसके बाद फुरकान अंसारी जी का विरोध देखने को मिल रहा है, कई अन्य जिलों से भी आवाज़ उठ रही है। तो क्या कहेंगे कि धनबाद में भी इस तरह का विरोध दिखेगा?
कोई धनबाद में कहीं Jharkhand में कोई विरोध नहीं है। सब लोगों को अपना बात रखने का हक है। सब आलाकमान के पास अपनी बात रखे हैं, जो भी कमी बेसी है आलाकमान देखेगा, उनको निर्णय लेना है। हम लोगों को ज़मीन पर सिर्फ काम करना है।
जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, जो आपसे जुड़े हुए हैं और जो लोग विरोध में, उन सबों से आप क्या अपील करेंगे?
सबों से अपील नहीं, हम सबों से लगातार संपर्क में हैं। सब सबको मैंने कांग्रेस को मजबूती के लिए 2024 में कांग्रेस का जीत दिलाने के लिए सबको काम करना है। और हम तमाम लोगों को जो भी थोड़ा सा दुखी होंगे उनको हम मनाने का काम करेंगे। किसी भी हाल में मना कर कर साथ लेके चलने का काम करेंगे।
बिल्कुल, तो जिस तरह से संतोष सिंह ने स्पष्ट किया है कि धनबाद में जो कांग्रेस का कुनबा है वो बढ़ेगा और आज जिलाध्यक्ष के तौर पर इनका न सिर्फ धनबाद में स्वागत देखने को मिल रहा है बल्कि कई जगहों पर विरोध भी देखने को मिला है और कुछ कार्यकर्ता विरोध में भी हैं, लेकिन इनका कहना है कि ये तमाम विरोधों को दरकिनार करते हुए सबों को अपने साथ समेटने में कामयाब होंगे और 2024 के लिए पार्टी के का जो दिशा निर्देश है उस पर ये काम करना शुरू करेंगे। सहयोगी मुन्ना के साथ राजकुमार जायसवाल, न्यूज़ 22 स्कोप, धनबाद।